तेईस लाख लोग रहते हैं gaza patti में। वहाँ पे ना बिजली दे रहा है Israel, ना पानी दे रहा है, ना खाना पहुँच रहा है। पिछले एक हफ्ते से वहाँ के बच्चे, महिलाएँ और पुरुष, बुजुर्ग सभी लोग आज भूख से, प्यास से प्रताड़ित है, लोग मर रहे हैं। Hamas ने किया ना हमला, Hamas से लड़ने की हिम्मत नहीं है क्या Israel में? हमला कैसे हो गया? Israel का फेलियर था। हम तो सुनते हैं Israel पे मिसाइल तान हो गई तो Israel पहले अटैक कर देगा। इतना टेक्नोलॉजी में आ गए है। एक छोटे से संगठन ने धज्जियां उड़ा के रख दी, उस संगठन का बाल नहीं बांका कर पाए नितिन नायू। Israel आज कर क्या रहा है? Israel आज मासूम लोगों की आ-, आज जान ले रहा है। आज gaza patti पे तेईस लाख लोग हैं, वहाँ बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं, उन लोगों पे हमला कर रहा है। इन्हीं लोगों ने शरण दी थी इस Israel को। आज, आज gaza patti पे जो लोग हैं, आज उन्हीं की मातृभूमि को हड़प लेना चाहता है Israel.
owaisi ने भी कहा है जय phalistin, phalistin जिंदाबाद।
हाँ हाँ तो डालो ना जेल में, है हिम्मत। हमसे है बीजेपी, हम वोट देते तब पीएम साहब बने हैं, समझ गई? पीएम साहब से हम लोग नहीं हैं।
नमस्कार, मैं शिखा, आप सभी का स्वागत है पीआरबी में। अभी एक इंटरनेशनल मामले जो हैं वो सुर्खियां बटोर रहे हैं, उनको देख के पूरे दुनिया जो है सहम गई है। पूरी दुनिया में ये है कि कुछ लोग phalistin के समर्थन में उतर चुके हैं और कुछ लोग Israel के समर्थन में हैं। वहीं अगर भारत की बात की जाए तो भारत भी दो हिस्से में बंटता हुआ नजर आ रहा है। भाजपा जो हमेशा से phalistin का साथ देता आ रहा है, वो इस बार Israel के समर्थन में आ चुका है और अभी जो भी लोग phalistin के समर्थन में आ रहे हैं उस पर कार्रवाई की जा रही है, उनको जेल भेजा जा रहा है। हम बातचीत करेंगे, हमारे साथ हैं नितिन राजपूत, ये हिंदू हैं और इनसे बातचीत करेंगे कि कितना गलत है, अ, phalistin का साथ देना और कितना सही है Israel का साथ देना। क्या कुछ कहेंगे Israel के मामले पे? अभी phalistin वर्सेज Israel चल रहा है और
देख लीजिए, राजनीति के पितामह माने जाते हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी। आज तो चोर भी राजनीति कर रहे हैं, लेकिन वो नेता थे। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने अपने पूरे शब्दों के साथ व्याख्या की है कि क्यों phalistin का साथ देना चाहिए। आज निंदनीय है कि भारत के प्रधानमंत्री modi जी ने Israel के समर्थन में ट्वीट किया। आज Israel उन निहत्थे लोगों पे अब गोला बरसा रहा है, बम गिरा रहा है gaza patti पे, जिन लोगों का Israel से किसी भी प्रकार का इस Hamas वाले आतंकी हमले में कोई लेना देना नहीं है। Hamas एक संगठन है, उसने क्यों हमला किया, क्या हमला किया, तो Hamas के ऊपर कार्रवाई करने का अधिकार है Israel का। तेईस लाख लोग रहते हैं gaza patti में, वहां पे ना बिजली दे रहा है Israel, ना पानी दे रहा है, ना खाना पहुंच रहा है। पिछले एक हफ्ते से वहां के बच्चे, महिलाएं और पुरुष, बुजुर्ग सभी लोग आज भूख से, प्यास से प्रताड़ित है, लोग मर रहे हैं, मर रहे हैं। ये क्या है? इस, इस तरह से मानवता का पतन होगा? क्या भारत देश इस तरह की घटनाओं का समर्थन करता है?
जो हमारे भारत देश के प्रधानमंत्री जी ने ट्वीट करके Israel का समर्थन किया।
प्रधानमंत्री ने तो Israel का समर्थन कर दिया, कांग्रेस किसके समर्थन में?
कांग्रेस ने phalistin का समर्थन किया है, उन नागरिकों का समर्थन किया है जिनके ऊपर अत्याचार हो रहा है। आई समझ में?
क्या क्या जन क्या हाँ।
देखिए, जैसा हमारे देश में जलियांवाला बाग कांड हुआ था ना, अंग्रेजों ने हमें चारों तरफ से घेर के मारा था। आज Israel वही कर रहा है phalistin के साथ। gaza patti चारों ओर से घिरी हुई है। Egypt ने अपना बॉर्डर बंद कर लिया है, Israel Egypt वाले बॉर्डर पे भी मिसाइल गिरा रहा है और Israel gaza patti पर निरंतर हमला कर रहा है। कहाँ जाए नागरिक, कैसे बचाव करे नागरिक? आप हॉस्पिटल नहीं छोड़ रहे, आप स्कूल नहीं छोड़ रहे, आप किसी चीज़ को नहीं बख्श रहे, हर जगह आप बम गिरा रहे हैं। क्या इन नागरिक दोषी हैं क्या? इनने तो शरण दी थी।
लेकिन ऐसा क्या है जो इतने ताकतवर जो देश हैं, यूएई कह सकते हैं, अमेरिका कह सकते हैं, ये सब जो है phalistin का साथ नहीं दे रहे हैं।
देखिए, हमारे प्रधानमंत्री modi जी को देख लीजिए, इनका क्या स्वार्थ था? अरे मैं तो इस बात से चिंतित हूं कि बड़ी लोग, बड़े बड़े देश, अमेरिका हुआ, जापान हुआ, रूस हुआ, चाइना हुआ, बड़े महाशक्ति धारक देश बनते हैं। आप जो निहत्थे लोग, मासूम लोग मारे जा रहे हैं, इनको बचा पाने का किसी में सामर्थ्य नहीं है। शक्तिमान, ये शक्तिमान, इनको हम मानते हैं महान देश। इन देशों की चाटुकर्ताई कर रही है दुनिया, जो अपने पड़ोसी देश को बचाने की हिम्मत नहीं रखते। अरे नागरिकों का क्या दोष है? क्या ये आतंकवादी हैं जो मारे जा रहे हैं? पत्रकार वहां मारे जा रहे हैं, वहां पे बूढ़े बुजुर्ग मारे जा रहे हैं, वो बच्चे, नादान बच्चे, छोटे छोटे बच्चे, ये क्या आतंकवादी हैं? इन पे जो बम गिराए जा रहे हैं, Hamas ने किया ना हमला। Hamas से लड़ने की हिम्मत नहीं है क्या Israel में? हमला कैसे हो गया? Israel का फेलियर था। हम तो सुनते हैं Israel पे मिसाइल तानोगे तो Israel पहले अटैक कर देगा, इतना टेक्नोलॉजी में आ गए है। एक छोटे से संगठन ने धज्जियां उड़ा के रख दी, उस संगठन का बाल नहीं बांका कर पाए नितिन नायू, और अपनी सत्ता को बचाने के लिए, न्यायपालिका की स्वतंत्रता के लिए Israel का नागरिक नितिन नायू के खिलाफ सड़कों पे उतरा हुआ था। उन नागरिकों को किस तरह से राष्ट्रवाद के नाम पे पप्पू बनाया जाए, आपने Hamas के माध्यम से gaza patti पे हमला कर रहे हैं आप, निर्दोष लोगों पे हमला कर रहे हैं आप। अरे आपको हमला करना, Hamas से लड़ो, Hamas से लड़िए आप।
लेकिन कहते हैं Hamas एक आतंकवादी संगठन है, इसको आप किस तरीके से देखें?
हाँ तो आतंकवादी घटना की है उसने, पांच हजार मिसाइल Israel के मासूम नागरिकों पर छोड़ दी।
मतलब Hamas की गलती है,
बिल्कुल गलती है।
लेकिन gaza patti के लोगों को नहीं ऐसे करना चाहिए।
gaza patti के लोगों पे इस तरीके से एक देश को हमला नहीं करना चाहिए, नागरिकों की सुरक्षा का ख्याल रखना चाहिए। युद्ध की कुछ नीतियां होती हैं, आपने युद्ध नीतियों का भी उल्लंघन कर दिया। मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि भारत का प्रधानमंत्री कैसे इस तरीके के अत्याचार पर ट्वीट कर सकता है, समर्थन दे सकता है। दुर्भाग्यपूर्ण है, दुर्भाग्यपूर्ण है हमारे देश के लिए। हम दुनिया का विश्वगुरु बनना चाहते हैं।
सवाल ये उठता है कि दो गुट में जो भारत बट रहा है, जैसे कि कांग्रेस phalistin का समर्थन कर रही है, वहीं भाजपा जो है Israel का समर्थन कर रही है। क्या कांग्रेस को शांति का संदेश नहीं देना चाहिए था?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने सदैव देश में टकराव की स्थिति को पैदा किया, लोगों में नफरत फैलाती है और देश को बांटने का काम करती है। इनकी नीति ये है। आप देखिए इनके जो इनके जो गुरु हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी, आज उनको नहीं मानते, अडवाणी जी को नहीं मानते। ये तो केवल और केवल लाभ देखते हैं कि उद्योग का लाभ कहाँ से होगा, उद्योग का लाभ कहाँ से होगा। इन्हें नहीं मतलब देश गड्ढे में जाए, नागरिक मरता है मर जाए।
मतलब व्यापार के लिए
बिल्कुल व्यापारी बन गए, प्रधानमंत्री थोड़ी हैं, व्यापारी हैं।
कुछ लोग आरोप लगाने कि 2024 के चुनाव को देखते हुए।
बिल्कुल काम करते ही ऐसे हैं जैसे नितिन राव सत्ता को बचाने के लिए आज gaza patti पर आज तेईस लाख लोगों की जान ले रहे हैं, केवल अपनी सत्ता को बचाने के लिए। वही हाल नरेंद्र modi जी का है, भैया भैया है दोनों।
तो ये कैसे हो सकता है? ये मामला है Israel और phalistin का, तो इसमें 2024 में इनको कैसे फायदा हो सकता है? ये आप लोग जो आरोप लगा रहे हैं।
पेगासस Israel से आया, फायदा कैसे नहीं हो सकता मैडम? पेगासस की जासूसी ने तो ना जाने कितने लोगों की जान ले ली। ईवीएम Israel का आने वाला है और भारतीय जनता पार्टी के नेता कहते हैं कि कहीं पे भी वोट दबा फूल में तो आपका वोट पड़ेगा।
अच्छा,
मैं क्या कह रहा हूँ, भाजपा के नेता कहते हैं, आप लोगों ने देखा होगा, मीडिया में दिखाया भी गया है, तो फायदा नहीं है।
लेकिन अब अभी अभी देख, कुछ बच्चे हैं अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के, उन्होंने phalistin का समर्थन किया तो वो जेल में आज हैं, ऐसा क्यों?
समझ नहीं आ रहा ट्वीट क्यों किया। देखिए, हमारे देश में निरंतर माहौल खराब करने का प्रयास भारतीय जनता पार्टी के नेता करते चले आ रहे हैं। हिंदू मुसलमान के नाम पे कार्रवाई होती है हमारे देश में, हमारे देश में पंडित और यादव के नाम पे कार्रवाई होती है। एएमयू में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, उसमें बच्चों ने किया होगा, मुस्लिम बच्चों ने phalistin का समर्थन किया होगा, आपने उनको जेल में डाल दिया। डालो सोनिया गांधी जी को जेल में, डालो राहुल गांधी जी को जेल में, डालो खड़गे जी को जेल में। इनने phalistin को समर्थन नहीं दिया क्या?
owaisi ने भी कहा है जय phalistin, phalistin जिंदाबाद।
हाँ हाँ तो डालो ना जेल में, है हिम्मत। owaisi को अपने लिए इस्तेमाल करते हैं, डालो जेल में। क्यों नहीं डाल रहे जेल में? आप अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के मासूम मुसलमान, एक आम नागरिक, साधारण नागरिक, गरीबों को आप इस तरह से प्रताड़ित करते हैं, अमीरों के हाथों में न्याय बेचते हैं। ये है modi जी, ये है modi जी का सच। अरे न्यायपालिका में बैठे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कहते हैं कि भारत की सरकार अपने लाभ हेतु कानून बनाती है।
लेकिन कुछ बच्चे हैं यहाँ के भारत के जो कहते हैं हम Israel की तरफ से लड़ने जाएंगे phalistin के खिलाफ, उसके लिए आप क्या कुछ कहेंगे?
भैया, इस देश में माहौल इस तरह का पैदा किया, इस देश में बहुत देशद्रोही हैं, संविधान के खिलाफ कितना अनाप शनाप बकते हैं। हर प्रतिदिन यहाँ देशद्रोह होता है, राजद्रोह होता है। यहाँ संविधान विरोधियों को माला पहनाई जाती है, बलात्कारियों को माला पहनाई जाती है। तो जब बलात्कारी और गुंडे तो गुंडों का समर्थन करेंगे। Israel आज कर क्या रहा है? Israel आज मासूम लोगों की आ, आज जान ले रहा है। आज gaza patti पे तेईस लाख लोग हैं, वहाँ बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं, उन लोगों पे हमला कर रहा है। इन्हीं लोगों ने शरण दी थी इस Israel को।
आज आज gaza patti पे जो लोग हैं, आज उन्हीं की मातृभूमि को हड़प लेना चाहता है Israel. ये है सच, समझ में आया? आज
Israel तो टेक्नोलॉजी में आगे भी है, तो वो हड़प, हड़प ले या वो अपने आप को विस्तार करे तो इसमें क्या?
क्या टेक्नोलॉजी मानो, मानोगी? एक आतंकवादी संगठन ने पाँच हजार मिसाइलें ठोक दी हैं, घंटा की टेक्नोलॉजी है, हैं? बेवकूफ बनाते हैं, उल्लू बनाते हैं। और अगर टेक्नोलॉजी है तो फिर ये हमला कैसे हो गया? तो इसमें षड्यंत्र आपके यहाँ के लोगों का, Israel के, Israel का कोई गद्दार है जिसने ये हमला करवाया अपनी राजनीति को बचाने के लिए, वो गद्दार कौन है? Israel को उसका पता लगाना चाहिए। gaza patti पे जो मासूम है उनकी हत्या क्यों कर रहे हो? पत्रकार आप देखिए, मैं सैल्यूट करता हूँ gaza patti पे रह के जो एक पत्रकार है, मैडम है, लेडीज हैं, प्लेस्टेट नाम है, प्लेस्ट नाम है, इंस्टाग्राम पे वो आज भी हालात दे रही हैं। एक हमारे देश के पत्रकार हैं, Israel पहुँच गए हैं, मणिपुर जाने में ऐसी तैसी हो गई थी इनकी, अस्सी दिन तक कुछ पता ही नहीं। एक हमारे देश के पत्रकार हैं जिन्हें थुका के रखा है पूरी दुनिया में, पत्रकारिता को कितना निचले पायदान पे ले आए हैं। तो देखो आप ऐसे निचले दो कौड़ी के लोग समर्थन कर रहे हैं Israel का।
हैदराबाद में अभी श्रीलंका वर्सेस pakistan का मैच हुआ था, तो उसमें जब pakistan जीता तो उन्होंने कहा शतक लगाया, तो बोला कि ये जो शतक है ये फ़िलिस्तीन के नाम पे है। तो फिर वहाँ पे pakistan जिंदाबाद के नारे लगे थे, तो उन पे बोल रहा था कि आज आप फ़िलिस्तीन के समर्थन में हैं, owaisi पे आरोप लगाए गए, आज आप फ़िलिस्तीन के समर्थन में, कल आप pakistan के समर्थन में हो जाएंगे।
देखिए खेल की बात को लेकर pakistan में ले जाके रख दिया, ये कोई बात हुई? अरे खेल में एंजॉय सब लेते हैं। जब pakistan हमारे सामने किसी और देश से भिड़ता है तो हम भी सोचते हैं pakistan अच्छा खेल रहा है, जीत जाए। तो इसका मतलब क्या हो गया? क्या हो गया इसका मतलब?
नहीं, कुछ लोग आरोप लगा रहे हैं आज फ़िलिस्तीन की जय कर रहे हैं, कल pakistan की जय करेंगे।
खेल पे राजनीति मत करिए आप, आप खेल, खेल को खेल ही बना रहने दीजिए, भारतीय जनता पार्टी की बातों में मत आइए। समझ में आया? इन्होंने घर में मियाँ बीवी को बांट दिया है हिंदुस्तान और pakistan की तरह।
हम्म, मियाँ बीबी को,
समझ में आया?
हम्म, मियाँ बीबी को कैसे बांट दिया?
हाँ। अरे पत्नी कह रही है हम कांग्रेस को वोट देंगे, इनने गैस महंगी कर दी है। आदमी कह रहा है हम, हम हिंदू हैं, हम बीजेपी को वोट देंगे।
हाँ,
जातिगत जनगणना ने पोल खोल दी कि हिंदू कौन है, अब बता नहीं पा रहे तीन परसेंट लोग। आदमी जो डर रहा था हिंदू हिंदू के चक्कर में कि पूरा देश खड़ा है, अब देश को पता पड़ गया कि अरे हिंदू में जो तीन परसेंट है और बेवकूफ बना रहे पचासी परसेंट को कि हिंदू हिंदू हिंदू। भाई ऐसे ही तो लगता है जब पालघर में संतों की हत्या हुई मालूम पड़ी पूरा देश खड़ा हो गया साहब, पचासी परसेंट लोग हैं हिंदू हैं, सब खड़े हो गए हैं। आज सच्चाई मालूम पड़ गई कि अरे जब कुछ मुट्ठी भर ब्राह्मण है जो सत्ता में आज लूट रहे हैं देश, जो पागल बनाते रहते हैं हिंदू हिंदू हिंदू।
लेकिन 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 आप उनके लिए क्या कहेंगे, मुद्दे पे आते हैं, उनके लिए क्या कहेंगे जो फ़िलिस्तीन के आज नारे लगा रहे हैं और उन पे आरोप लगाया जा रहा है भाजपा के द्वारा या हिंदू संगठनों के द्वारा कि आज फ़िलिस्तीन की जय कह रहे हैं, जिंदाबाद कह रहे हैं, जबकि देश जो है, जो देश का नेतृत्व कर रहे हैं प्रधानमंत्री, वो Israel के समर्थन में है, फिर भी लोग फ़िलिस्तीन की जय कर रहे हैं, जिंदाबाद कर रहे हैं, कल को pakistan जिंदाबाद करेंगे।
देखिए आप गलत चीज़ों को गलत तरफ ले जाने का प्रयास कर रही हैं। भारतीय जनता पार्टी का काम जो अधूरा रह जाता है वो मीडिया पूरा करती है।
अब आप भी बहन जी उसे पूरा करने पे लग रही हैं। अरे phalistin का समर्थन दुनिया में, देश में सोशल मीडिया चल रही है, सब लोग अपनी अपनी तरीके से कर रहे हैं।
नहीं नहीं, मैं तो सवाल
इसका मतलब ये थोड़ी हो गया कि हम आप phalistin के साथ हो गए, अपने भारत के साथ गद्दारी करेंगे, या हम pakistan के साथ हो गए और अपने देश के साथ गद्दारी करेंगे। क्या बातें कर रहे हैं आप फालतू में? आग ना जहाँ ना लगे, बीजेपी लगाने का प्रयास करती, वहाँ फेल हो, वहाँ पे तुम लगा दो आग।
अरे मैं तो सवाल पूछ रही हूँ।
और क्या, और क्या सवाल क्या पूछ रही हैं आप? कभी खेल को आप राजनीति में डाल देती हैं। अब भाई pakistan अगर खेलेगा किसी और देश से, pakistan अगर अच्छा खेलेगा तो हम तो वाहवाही करेंगे, आपको गया pakistan को जिता रहे हो तो तुम देशद्रोही हो गए। क्या मैडम बात हो गई आपकी? आप खेल में भी राजनीति, जो अच्छा खेलेगा उसके साथ तो लोग खड़े होंगे। और हमारा देश आज जब modi जी ने ट्वीट कर दिया, modi जी ने ट्वीट कर दिया, कांग्रेस ने भी बताया हम phalistin के साथ हैं, क्योंकि हमारा देश हमेशा phalistin के साथ रहा, बीजेपी भी phalistin के साथ रही। अब आम नागरिक अपनी अपनी बात कह रहा है, इसका मतलब ये नहीं हो गया कि हम लोग हम लोग अपने देश से गद्दारी कर रहे हैं। समझ में आया? जैसे modi जी ने ट्वीट किया, अब आम नागरिक के पास
अरे तो modi जी Israel के साथ है तो आप लोग अपना देश बनाने के लिए क्यों तैयार है जब देश Israel के साथ है?
अब लो लो अपनी बात रखना, हम अपना देश बनाने लग गए। वाह मीडिया, जहर घोलने का तो पूरा पूरा पैसा लेते हैं, लग रहा modi जी ने तनख्वाह बढ़ा दी है, लग रहा है। अपनी बात कहना अलग देश बनाना है। अब हम अगर वोट नहीं देंगे बीजेपी को तो तुमको गद्दार है, फिर हम हिंदू नहीं है, हैं? ये पॉलिसी मीडिया वालों तुम्ही ने फैला दी है कि बीजेपी की बात नहीं मानो तो हिंदू नहीं, बीजेपी का समर्थन मत करो तो हम हिंदू नहीं है, हैं? ऐसा नहीं है मैडम, बीजेपी देश से है, समझ में आई? हमसे है बीजेपी, हम वोट देते तब पीएम साहब बने हैं, समझ गई? पीएम साहब से हम लोग नहीं है।
चलिए आखिरी सवाल, phalistin के लिए क्या कहेंगे या Israel को क्या संदेश देना चाहेंगे?
पूरे देश दुनिया के देशों से निवेदन करना चाहते हैं कि भैया gaza patti पे रह रहे लोगों की जान बचाएं, वहाँ पे खाने पीने की सामग्री पहुंचाएं, वहाँ पे पानी पहुंचाएं। इन लोगों का कोई दोष नहीं है। जिस संगठन ने, Hamas ने, जिसने ये आतंकवादी हमला किया है, उसके खिलाफ आप कार्रवाई कीजिए। इन निहत्थे लोगों पर, बूढ़े बुजुर्गों पर, बच्चों पर हमला करके कोई नेता नहीं बन जाएगा, कोई महान नहीं बन जाएगा। ये मानवता का कत्ल हो रहा है। सबसे कहना चाहेंगे शांति बनाएं।
चलिए, आप लोग कितने सहमत हैं नितिन जी की बात से? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।